Kanpur Dehat के अकबरपुर विधानसभा क्षेत्र में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने विपक्ष पर जमकर हमला बोला, जहां उन्होंने सपा प्रमुख अखिलेश यादव का नाम लिए बगैर कहा कि पिछली सरकार कानपुर में तमंचे की फैक्ट्री लगवाती थी। उनका नाम समाजवादी, काम तमंचावादी और सोच परिवारवादी था। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार में डिफेंस कॉरिडोर बन रहा है। अब कानपुर का नौजवान यहां बने तोप पर बैठकर दुश्मन की सीमाओं में घुसेगा तो भारत माता का जयघोष करेगा।
और भाइयों बहनों, अब तो UttarPradesh हर जनपद में एक मेडिकल कॉलेज बनाने की ओर अग्रसर है और Kanpur Dehat में भी एक मेडिकल कॉलेज आपका बन रहा है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने Kanpur Dehat में भी स्वास्थ्य के एक उच्च संस्थान के रूप में मेडिकल कॉलेज दे दिया है। आपके कानपुर में भी भव्य मेडिकल कॉलेज बन रहा है। ऐसे ही हर एक जनपद में मेडिकल कॉलेज बनने की एक लंबी श्रृंखला खड़ी हो रही है। UttarPradesh के 75 जनपद, कोई सोचता था 1947 से 2017 तक इन 70 वर्षों में केवल 12 गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज खुले थे और आज भाइयों बहनों हर जनपद में एक नया मेडिकल कॉलेज खुल रहा है। ये प्रधानमंत्री मोदी जी की कृपा और उनके अनुकंपा के कारण संभव हो पाया है। और तो और पिछली सरकार राजनीति करवाती थी और उसके लिए तमंचे की अवैध फैक्ट्री लगवाती थी। ये लोग जो अपने को समाजवादी कहते हैं, नाम समाजवादी है, काम तमंचावादी है और सोच परिवारवादी है। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी ने कानपुर में डिफेंस कॉरिडोर दे दिया, झांसी में डिफेंस कॉरिडोर दे दिया और चित्रकूट में भी डिफेंस कॉरिडोर का निर्माण हो रहा है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें Insta, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है @jmdnewsflash।